Hello dear students, I am Hemchand from Navjyoti Global School Pahadpani. This is class 8, subject science, chapter 7, conservation of plants and animals. पौधे एवं जंतुओं का संरक्षण। हमने अभी तक साइंस के चैप्टर सिक्स कंप्लीट कर लिए, जिसमें हमारा आज चैप्टर सेवन है। इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो स्टडी करने से पहले हम स्टोरी के तौर पे इसे समझते हैं कि हमने प्रीवियस क्लास में बूझो एवं पहोली जो थे पहली प्रोफेसर अहमद एवं टीबू के साथ वन भ्रमण किया था। बोल रहा है, वह अपने सहपाठियों के साथ अपने अनुभव बांटने के लिए बहुत उत्सुक थे। कक्षा के दूसरे जो सहपाठी भी अपने अपने अनुभव बांटने के लिए वहाँ पे अत्यंत उत्सुक थे, क्योंकि उनमें से कुछ भरतपुर अभ्यारण्य भ्रमण करने गए थे। कुछ ने काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, लोकचाऊ वन्यजीव अभ्यारण्य तथा ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व, बाघ संरक्षित क्षेत्र इत्यादि के बारे में सुना था। अब हम देखते हैं सेवन पॉइंट वन चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं, जो है डिफॉरेस्टेशन एंड इट्स कॉजेस। अब जो वनोन्मूलन एवं उसके कारण, अब ये होते क्या हैं इसके बारे में हम आगे स्टडी करते हैं। A great variety of plants and animals exist on earth. हमारी पृथ्वी पर नाना प्रकार के पौधे एवं जंतु पाए जाते हैं। They are essential for the well being and survival of mankind. Today a major threat to survival of these organism is deforestation. ये मानव जाति के अस्तित्व एवं भली प्रकार में रहने के लिए आवश्यक होते हैं। आज इन जीवों के अस्तित्व के लिए वनोन्मूलन एक बहुत बड़ा खतरा बन गया है। We know that deforestation means clearing of forest and using that land for other purposes. Trees in the forest are cut for some of the purposes mentioned below. हम जानते हैं कि जो वनोन्मूलन का अर्थ है वनों को समाप्त करने में प्राप्त भूमि का अन्य कार्यों में उपयोग करना। वन में वृक्षों की कटाई निम्न उद्देश्यों से की जाती है। अब वो उद्देश्य क्या है इनके कटाई के, जो वन कटते हैं, देखते हैं हम आगे। फर्स्ट है जो है कृषि के लिए भूमि प्राप्त करना, एवं घरों एवं कारखानों का निर्माण, एवं फर्नीचर बनाने अथवा लकड़ी का ईंधन के रूप में इसका उपयोग किया जाता है।
सो स्टूडेंट्स, हम आगे देखते हैं। Some natural causes of deforestation are forest fires and severe droughts. जो दावानल एवं भीषण सूखा भी वनोन्मूलन के कुछ प्राकृतिक कारण हैं, कारक हैं। इसके बाद हम देखते हैं एक्टिविटी 7.1। इसमें क्या कहा गया है कि देखिए, add more causes of deforestation to your list and classify them into natural and man made. अपनी सूची में वनोन्मूलन के अन्य कारणों को लिखिए तथा इन्हें प्राकृतिक एवं मानव निर्मित में वर्गीकृत कीजिए। ये आपने करना है। इसके बाद हम देखते हैं 7.2 जो है कंसिक्वेंसेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन, वनोन्मूलन के परिणाम क्या क्या हैं। अब वो परिणाम क्या क्या हैं वो हम देखते हैं। देखिए, Paheli and Boojho recall the consequences of deforestation. They remembered that deforestation increases the temperature and pollution level on the earth. It increases the level of carbon dioxide in the atmosphere. Groundwater level also gets lowered. Lowered. They know that deforestation disturb the balance in nature. They were told by Professor Ahmad that if cutting of trees continuous rainfall and the fertility of the soil will decrease moreover. अब हम देखते हैं, देखिए इसको समझते हैं। ये कह रहा है कि पहेली एंड जो बूजो हैं ने वनोन्मूलन के परिणाम याद करने के प्रयास किया था। उन्हें स्मरण है कि वनोन्मूलन से पृथ्वी पर ताप एवं प्रदूषण के स्तर में वृद्धि होती है। इससे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता है, भौम जल स्तर का भी निम्नीकरण हो जाता है। उन्हें पता है कि वनोन्मूलन से प्राकृतिक संतुलन भी प्रभावित होता है। प्रोफेसर जो अहमद थे उन्हें बताया था कि वृक्षों की इसी प्रकार जो अनवरत कटाई चलती है, वर्षा और भूमि की उर्वरता में कमी आ जाएगी इससे। इसके अतिरिक्त बाढ़ एवं सूखे जैसे प्राकृतिक आपदाओं की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। आगे हम देखते हैं, recall that plants need carbon dioxide for photosynthesis. Fewer trees would mean that less carbon dioxide will be used up, resulting in its increase.
ये कह रहा है कि रिकॉल, याद कीजिए कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधों को भोजन बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है। कम वृक्षों का अर्थ मतलब कार्बन डाइऑक्साइड के उपयोग में कमी आना। जो कम वृक्षों का मतलब ही ये होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड के उपयोग में कमी आना, जिससे वायुमंडल में इसकी मात्रा बढ़ जाती है और क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित ऊष्मीय विकिरणों का प्रग्रहण कर लेते हैं। इसके बाद हम देखते हैं This will lead to global warming as carbon dioxide traps the heat rays reflected by the earth. The increase in temperature on the earth disturb the water cycle and may reduce rainfall. This could cause droughts. इसके बाद पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित जो ऊष्मीय विकिरणों का प्रग्रहण कर लेती हैं, अतः इसकी मात्रा में वृद्धि के परिणाम स्वरूप विश्व उष्ण होता है। पृथ्वी के ताप में जो वृद्धि के जलचक्र का संतुलन बिगड़ता है और वर्षा दर में कमी आती है, जिसका कारण सूखा पड़ता है। सो स्टूडेंट्स, इसके बाद हम देखेंगे एक्टिविटी सेवन पॉइंट टू को हम समझते हैं। Animal life is also affected by deforestation. How? List the point and discuss them in your class. वनोन्मूलन से वन्य प्राणी जीवन भी प्रभावित होता है। कैसे? इन कारणों की सूची बनाकर अपनी कक्षा में इसकी चर्चा कीजिए। इसके बाद हम देखेंगे conservation of forest and wild life, one एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण। ये हम देखते हैं। Having become aware the of the effect of deforestation, Paheli and Boojho are worried. They go to Professor Ahmed and ask him how forest and wildlife can be saved. वनोन्मूलन के प्रभाव जानने के पश्चात पहेली एवं भूजो चिंतित थे। वे प्रोफेसर अहमद के पास गए तथा उन्होंने पूछा कि वन एवं वन्य प्राणियों को किस प्रकार बचाया जा सकता है। तो इसके बाद क्या हुआ देखिए, प्रोफेसर अहमद, अब प्रोफेसर अहमद ने क्या कहा देखिए, Professor Ahmed organizes a visit to a biosphere reserve for Paheli, Boojho and their classmates. Professor Ahmed ने पहेली, भूजो एवं उनके सहपाठियों के लिए जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र के भ्रमण का आयोजन किया।
He selects a place name जो वहाँ के प्लेस नेम थे, इसके लिए उन्होंने पच जो मंडी जयमल्ली संरक्षित नामक क्षेत्र को चुना, जो वहाँ के पचमल्ली बायोस्फीयर रिजर्व था, उसको उन्होंने चुना। He knows that the plants and animals found here are similar to those of the upper Himalayan peaks and to those belonging to the lower Western Ghats. Ghats. तो इसके बाद क्या हुआ कि क्षेत्र के पौधे एवं जंतु ऊपरी हिमालय की श्रृंखलाओं एवं निचले पश्चिमी घाट के समान हैं। प्रोफेसर अहमद का विश्वास है कि इस क्षेत्र की जैव विविधता अनूठी है। उन्होंने वन कर्मचारियों श्री जो माधव जी से जैवमंडली संरक्षित क्षेत्र में बच्चों को मार्गनिर्देशक करने का अनुरोध किया। उन्होंने बताया कि जैविक महत्व के क्षेत्र में संरक्षण हमारी राष्ट्रीय परंपरा का एक भाग है। इसके बाद हम देखते हैं आगे। The protect of flora and fauna and their habits. इसके बाद हम आगे देखते हैं। यस, हम बात कर रहे थे to protect of flora and fauna and their habits protected areas called wildlife and sanctuaries, national park and biosphere reserve have been earmarked. अब इसमें कह रहा है कि जो वनस्पति जात और प्राणी जात और उनके आवासों के संरक्षण हेतु संरक्षित क्षेत्र चिन्हित किए गए, जिन्हें वन्यजीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कहते हैं। ये इसके बाद हम देखेंगे वाइल्ड लाइफ जो सेंचुरी है, wild life sanctuary areas where animals are protected from any disturbance जो disturbance to them and their habitat. वह क्षेत्र जहाँ जंतु एवं उसके आवास किसी भी प्रकार के विक्षोभ से सुरक्षित रहते हैं। नेशनल पार्क क्या होता है? Area reserve for wild life where they can freely use the habits habitats and natural resources. राष्ट्रीय उद्यान वन्य जंतुओं के लिए आरक्षित क्षेत्र जहाँ वह स्वतंत्र रूप से आवास एवं प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कर सकते हैं। एवं बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है? Large areas of protected land for conservation of wild life, plant and animals resources and traditional life of the tribals living in the area. वन्य जीवन पौधे और जंतु संसाधनों और उस क्षेत्र के आदिवासियों की पारंपरिक ढंग से जीवन यापन हेतु विशाल संरक्षित क्षेत्र हैं। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे seven point four biosphere reserve होता क्या है।